चलिए भाई साब गूड इनिंग्स अपको गूड आफ्टरून कैसे है सब लोग पहले तो वह बता दो फटा फट ठीक है I hope सब लोग बहुत बढ़िया होंगे है ना और पढ़ाई तो करी रहे होंगे भाई तुम लोग साथ ही साथ में क्यूंकि हम लोग इतनी सारी क्लासे रेगुलर बिजनिस पे कर रहे है तो बत आव्यसी बाते उनके उपर आपको अपको सेल्फ स्टेडी भी करना जरूरी है ऐसा नहीं कि बस क्लास अटेंड कर लिये हो गया बस एक बार क्लास देख लिए हमको सब समझ में आ गया बस घर जाएक कुछ नहीं पढ़ना है ऐसा भाई हर क्लास में जितना जितना पढ़ाया जा रहा है अगर इस पर पढ़ते चलूँगे तो भाई एक्जाम के टायम पर कऊई दिक्कत नहीं होगी तो फिर तुमको पता है तुमको अच्छे जादा पता है कि कि यह का रिजल्ट कितना आता है भट खेल डरने की कोई बात र करते हैं तो उस वज़े से result में क्या हो जाती है दिकत हो जाती है तो इसलिए रोज class के साथ अगर पढ़ते चलोंगे तो फिर कोई दिकत नहीं होंगी ठीक है और अगर class के साथ नहीं पढ़ते चलूँगे बोलोंगे कि हम बाद में करेंगे, बाद में करेंगे, भाई फिर तो तूम क्या भूलाओं मैं, ठीके तो इसलीं है, खेर, तो हमने कल individual series करेंगे, आज के lecture में हम सर्फ पढ़ा ही करेंगे जादा, सरोजी हुई कर रहे है, खेर, तो कल के lecture में हमने individual करें थे हमने average का मतलब समझे थे कि what is mean by average तो average मतलब होता है number which has the capacity to represent all the group of number average का मतलब होता है एक ऐसा number जिसके अंदर यह capacity है कि वो group of numbers को क्या कर सके represent कर सके उसका मतलब क्या होता है average होता है ओके फिर उसके बाद हमने कल arithmetic mean चालू करें थे यहां पर हमने वो लेते कि X का summation upon n मतलब सबकी total कर लो divided by किते number of observations है उससे divide कर लो तो आपका क्या जाएंगा एक्स बार एक्स बार का मतलब होता है mean मतलब arithmetic mean को गावरानी भाषा में आम भाषा में क्या कहा जाता है mean कहा जाता है ठीक है तो एक्स बार का मतलब क्या होता है mean होता है ओके उसके बाद हमने दो question solve भी करके देखे थे आज हमारा target था अच्छा एक homework भी दिया था मैंने चाहिए तो भाई इसका answer तो बहुत easy आ गया होंगा 5 plus 15 plus 25 plus 35 plus 45 plus 55 divided by 5 इसका answer तो आता है एक्स बार 36 अब किसी माहन उबाव ने यह रोल नंबर को भी consider कर लिया होंगा अगर तो उसका तो मैं कुछ नहीं कर सकता पहले question समझ लो portion में दिया क्या था आपको रोल नंबर और मार्क्स दिये थे मतलब बेसिक लिए आपको रोल नंबर मतलब बताया था कि जिसका जिसका रोल नंबर 1 है उसको 5 मार्क्स है जिसका रोल नंबर 2 है उसको 15 मार्क्स है जिसका रोल नंबर 3 है उसको 25 मार्क्स है जिसका रोल नंबर 4 है उसको 35 मार्क्स है जिसका रोल नंबर 6 है उसको 55 मार्क्स है तो बेसिकली यह रोल नंबर का यह जो रोल नंबर दिये वे इस कि टोटल करनी थी और इसको डिवाड़ेड़ बाइन नमबर अब अब्सरेशन कितने 6 है ना 5 डिवाड़ेड़ प्लस 15 प्लस 25 प्लस 35 प्लस 45 प्लस 55 डिवाड़ेड़ बाइ 6 अब थोड़ा हम आगे बढ़ते है और अब हम बात करते है कि डिश्क्रीट की अब हम किसकी बात करते है डिश्क्रीट सिरीज नेक्स्ट राइप अफ सीरीस इसका अब मतलब क्या होता है समझाता हूँ पहले उसका क्लास में जरूरी नहीं है कि दोई बच्चे हो या पाची बच्चे हो ठीक हो सकता है कि बहुत सारे लोगों के उसके अंदर जो माक्स है वह सेम आये हो मतलब हमारे चुन्न को भी 15 माक मिले हमारे मुन्न को को 15 माक मिले हमारेश भी 515 माक में उसमय पाच्चे लोग है जिनको रमेश सुरेश नरेश गनेश इन लोगों कोई 20 माक स्गे वह पॉसिबिलिटी है I can क्या series बन सकती है कि मेरी class में अगर मैं marks की बात कर रहा हूं मतलब x की बात कर रहा हूं तो suppose x ऐसा भी हो सकता है 554 5487 87 8 6 8 इस तरीके के भी series हो सकती है तो इसमें भी हमको क्या निकालना है मीन निकालना है अब ऐसी बड़ी-बड़ी series भी हो सकती है बट यहां पर जो मैंने तरीके में सीरिस लिखा यार यह तो फालतु में एकड़म लंबा चोड़ा करके मैंने सीरिस लिख दिया न इसको मैं क्या ऐसे नहीं लिख सकता एक्स फाइफ फोर एट सेवन सिक्स और बाजू में ऐसे लिख दूकि फाइफ जो है न भाई फाइफ एक दो तीन फाइफ जो है वो तीन बार क्या हुआ है रिपीट हुआ है जिसको हम क्या बोल देते है फ्रिक्वेंसी बोल देते है जिसको हम क्या बोल देते है फ्रिक्वेंसी फाइव कितनी बार रिपीट हुआ है फाइव रिपीट हुआ है फाइव रिपीट हुआ है फाइव रिपीट हुआ है तीन बार समझ मही बात तो मैंने क्या लिख दिया उसके आगे 5 को 3 बार लिखने से अच्छा 5, 5, 5, 3 बार लिखने से अच्छा उसके आगे मैंने एक चीज लिख दिया और वो लिख दिया frequency that is called as how many times a particular number is repeating frequency का मतलब होता है कि एक same number कितनी बार series के अंदर repeat हो रहा है तो हम वो number को repetitive form में ना लिखते वे उसके आगे सीधा सीधा क्या लिख देते है frequency लिख देते है that is called as one frequency तो x के हमारा है 5 यहने 5 marks हमारी class के 3 बच्चों को मिले है आप चाहिए तो इसको इस तरीके से भी लिखे कोई गलत नहीं है कोई गलत नहीं है बट यार हमाली हो जाती है न कोई presentation proper लिखते है कि यह नहीं proper presentation नहीं है यह कि 5, 5, 4, 5 इस तरीके से लिख रहे जादा अच्छा है कि हम उसको simplified form में लिख दे तो यह हम कर रहे है अच्छा 4 जो है 4 marks मेरी class के 1 और 2 घदो को मिला है 4 marks मेरी class के 2 बच्चों को मिला है मतलब frequency कितनी होगी 4 की मतलब 4 कितनी बार रीपीटू है 4 कितने number of students को मिले है 4 marks 2 students को मिले है तो मैंने आगे क्या लिख दिया 2 अच्छा 8 marks 1, 2, 3, 4 8 marks जो है मेरी class के 4 बच्चों को मिले है 8 marks जो है मेरी class के कितने बच्चों को मिले चार बच्चों को मिलें सर आपने यहां पर तीन के बाद 2-2 के बाद 4 एसा उल्ट सी दे क्यों लिखें क्यों फ्रिक्वेंसी थोड़ी ना अरेंच फॉर्म में रहेंगी फ्रिक्वेंसी कोई डेटा थोड़ी ना है फ्रिक्वेंसी तो यह दर्शारी है कि वो पर्टिकुलर नंबर्स जु ए वो कितनी बार रिपीट हो रहे हैं तो अगर 5, तीन बार रिपीट हो रहा है मेरी क्लास में पाँच माक्स变 ज़ानते सुना इसको do means 4 कितनी बारgot रिपीट हो रहे है for two times repeat हो रहे हैं एकर 4 बच्चों go मार्क्स मिल रहे है 8 मार्क्स तुम्हें उसको 4 बार लिखूंगा न तो are you getting my point frequency कोई data नहीं है frequency स्रिफ और स्रिफ ये बता रही है ये शो कर रही है कि वो particular numbers जो data है आपका this is your data ठीके marks है जिसका आप average निकालना चाह रहे हो वो marks particularly कितनी कितनी बार repeat हो रहे है तो मैंने 8 के आगे कितनी बार repeat हुआ है तो 7 कितनी बार repeat हुआ है 7 के आगे और यह individual series को मैंने अब क्या हमे क dealers कर दिया क्या बना दिया discrete series अब तुम में को खुद सोच के बताओ यह तरीके में डेटा आपको आसानी से पढ़ते जम रहा है कि यह तरीके में डेटा आपको आसानी से पढ़ते जम रहा है देखो answer दोनों में निकलेंगे, answer दोनों में same ही निकलेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, answer दोनों में same निकलेंगे, average जो mean निकालेंगे हम, वो दोनों तरीके में same निकलेंगे, आप यहां पे भी निकाल के देखोंगे, सब को add करके, number of observation से डिवाइड करके answer वही आएंगा, यहा परद लिलें से पर आजा रहे निज Two आजा रहा है कि इतने सारे बच्ची रहते हैं तो वेसी बात है ये सारी problems आती ही आती है तो उससे better है कि हम इस series को individual series के तोर पे ना लिखे और काई के तोर पे लिख दे discrete तो देखो ऐसे तो discrete series का सच कुछ खास काम नहीं है इनका स्रिफ काम है discrete series का presentation का मतलब ये तरीके में इस तरीके से हम नहीं लिख सकते हैं इसको हम proper summarize form में लिखना चाहते हैं क्यूंकि numbers बहुत जादा है और repetitive है C क्यूंकि number जादा है प्लस वो numbers क्या है repetitive है इसलिए हमने इसको काई के form में लिख दिया discrete series के form में लिख दिया are you getting my point yes or no clear तो यह सिर्फ presentation और लिखने का क्या है तरीका है अब solve करना है यहां पर भी इसका भी हमको formula लगा के solve करना है लेगिन हम पहले formula थोड़ी ना लगाएंगे हम formula बनाने की कोशिश करेंगे मेरे को एक चीज बताओ आप जब यह series में mean निकालते जब आप यह series के 8 और divided by number of observation यही करते हैं तो यहां पर अगर मैं इसको ऐसा बोल दू कि एक ही नंबर को बार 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 आड़ करने से अच्छा है कि वही नंबर को बार बार आड़ करने से अच्छा आप उसको multiply कर दो नहीं समझा सिंपल है एक ही नंबर 55 को तीन बार आड़ कर रहे हो तो उ कि एक है कि एक लिए अजह से है क्क अगह поступ उटकवर आड़ कर दो से मल्टिप्लाइ कर दो आप एट को चार बार कर रहे हो उसे अच्छा है कि एट को क्या कर दो वो से मल्टिप्ला पर लेका टो आप 7 को दो बार कुझकि 53 उल्टा भी लिख सकते यही बात है यही बात है 2 into 4 तो इंटो 4 वह दो बार रिपीट हुआ है तो एंटो 7 एक वह एक बार रिपीट हुआ है तो मतलब ultimately point यह हो रहा है क्या आप यही कर रहे हो क्या 3 into 5 plus 2 into 4 plus 4 into 8 plus 2 into 7 plus 1 into 6 ultimately आप यही कर रहे हो क्या अरे आप यहां पे ऐसा करते आप यहां पे ऐसा करते 3 5 plus 5 plus 5 इसकी जगा आपने ऐसा ना करते वे आपने क्या कर दिये 5 into 3 कर दिये क्योंकि 5 बार बार रिपीट हो रहा था आप यहां बे 2 4 in 4 plus 4 दो बार लिखते उससे अच्छा आपने 4 into 2 कर दिये 4 into 2 कर दिये 4 into क्या कर दिये करने 2 कर दिये clear तो मेरा बोलने का मतलब यह है कि इसका जो फॉर्मूला बनेंगा वो भी इसी कहीं तरीके से बनेंगा फॉर्मूला वाले बोलते हैं कि आप इसको 5 की जगा या ऐसा लिखो ऐसा लिखो एक ही बात है 3 into 5 तो आप इसको 3 की जगा फ-1 बोल दो बोले यह 3 नहीं है यह फ्रिक्वेंसी है first वाले की अच्छा f1 का मतलब हो गया यह frequency किसकी है first वाले की ओक्ए और यह जो है नबोले यह x नहीं है यह बोले x1 है क्योंकि यह जो x का data है यह first वाला x का data है तो मैंने बोला ठीक है तो 3 is f1 into x का फर्स्ट वाला तो 3 into 5 बोलो या f1 into x1 बोलो कोई फरक है क्या है कोई फरक नहीं है प्लस आप 2 into 4 बोलो या frequency of 2 और number of 4 number of 2 ऐथा बोलो एक ही बात है f2 into x2 plus f3 into x3 plus x4 sorry f4 into x4 एक ही बात है plus f5 into x5 तो इसको इस तरीके से नहीं लिख सकते हैं बिलकुल लिख सकते हैं आप नीचे क्या करते थे आप नीचे डिवाइड करते थे इन सब को एड़ करने के बाद नीचे डिवाइड करते थे कि कितने number of observation है एक दो तीन चार पाच छे साथ आट नौव दस ज्यारा बारा बारा observation है तो मैं इसको ऐसे गिनने से अच्छा है ऐसा नहीं बोल सकता है क्या फाइव अगर तीन बार रिपीट हुआ है फोर अगर दो बार आठ चार बार साथ दो बार छे एक बार तो सीधा सीधा मैं लगता साल तो बात होई होगी आप इसको फ्रिक्वेंसी की टोटल लगा ओ मतलब 3 लिए इसकी हमने टोटल लगा दी और टोटल को हम और रहें समेशन अब उसको F बोलो या उसको end बोलो बात ऐ किये है मतलब frequency की टोटल frequency मतलब numbers कितनी बार रिपीट होएं तो एक ही बात होगी चाहे आप उसको number of observations बोलो चाहे आप उसको summation F बोलो कोई फरक नहीं है तो फाल डराने के कर आद में और कुछ नहीं, मैं ऐसा बोल सकता हो कि यहाँ पे भी हम नीचे क्या करते थे, 3+, 2+, 4+, 2+, 1 इस तरीके से एड करते थे, तो basically हम frequency of 1+, frequency of 2+, frequency of 3+, frequency of 4+, frequency of 5, इस तरीके से करते थे, अब इसको और shortest form में अगर हमको लिखना है तो हम इसको ऐसा नहीं लिख सकते और लो यहां पर क्या हो रहा है एड को संसे क्या देल लीटा और एसा बोल देता कि पहले मैं एड definitive program संपड़ी एसवा इन कीशन है है तों है यह आपका फॉर्मुला है स्पवस्क्राइश्वे समेशन थ्यículo और, एफ, f , f , f , f , f , s ? देखो, जिम्पल है बहुत। अइसा तुम्हे डारेक्ट भी बदा सकता था. तुम समझने की कोशिश करो, कि यह जो फॉर्मुले बन रहे हैं, कईना-कई यह जो तरीके से हम कैक्निस करते हैं, कहीं ना कहीं यह जो तरीके हम नॉर्मली अपनाते हैं उसी के उपर से यह फॉर्मुले बनते हैं तुम लोग उल्टा पड़ते हो तुम यहां से चालू करते हो पढ़ना Fx से तो तुम्हार को यहां तक पोस्ते बोते दिखका जाता है मैंने बोला simple रखो भाई तुम इसको solve करने के लिए यह करोंगे ना कि 5 को तीन बर add करोंगे तो मैंने बोला 3 into 5 तो मैंने 3 into 5 को नाम देते वे बोल दिया कि 3 is nothing but frequency of 1 और 5 is nothing but x of 1 तो मैंने बोला f1 into x1 f2 into x2 f3 into x3 f4 into x4 f5 into x5 और divided by सारी frequencies को जोड़ना है क्योंकि number of observations निकाला है तो मैंने f1 plus f2 plus f3 plus f4 plus f5 कर दिया तो basically इसको मैंने इस तरही के से लिख दिया f into x उसका summation upon summation f तो सर्यान ultimately हमको करना है यहाँ पे क्या है यहाँ पे हमको सबसे पहले f into x करना है यह जो हम कर रहे थे frequency into x क्योंकि तीन पास तीन बार repeat हुआ है तो basically मैंने क्या आ गया 15, 8, 32, 14, 6 3 into 5, 15, 2 into 4, 8 4 into 8, 32, 2 into 7, 14 1 into 6, 6 clear अब इनको ही अगर मैं total कर दूँगा तो मेरा ऐसा नहीं आ जाएंगा f x का summation which is 15 plus 8 plus 32 plus 14 plus 6 75 so मैं इसको ऐसा solve नहीं कर दूँगा क्या x bar is equals to f into x उसका summation upon summation f f into x का summation आ गया 75 upon summation f had 12 therefore my x bar is equals to calculation check कर ले न 6.25 concept और formula यह ही है answer आ गया देखो यहाँ पे तो तुम directly इसको total करके easily निकाल तकते थे लेकिन ऐसे नंबर बहुत बड़े बड़े भी रहते हैं कब तक ही तुम इसरीज फॉर्म में लिखते रहोंगे इंडिजल सीरीज के फॉर्म में क्लियर अब यह फॉर्मूले को मेरे साथ पढ़ना बोड़ पढ़के दिखाओ पढ़ो मेरे साथ फॉर्मूला क्या बोलता है मैं जान मुझे करो पढ़के दिखाओ फॉर्मूले को कुछ लोग इसको पढ़ रहे होंगे समेशन एफ सच्सको पढ़ रहे होंगे समेशन एफ इंटु है कि डूर्मूं की दूनों समेशन इफ पक्स बोलें फेसा पंडे का तरीका अजमेशन एस дело घ्रताली कि टॉम ही ब्रून कर एफ इंटू एक्स, ओके, तो समेशन एफ इफ इट्वेल, तो ट्वेल इंटू फाइफ, ट्वेल इंटू फॉर, ऐसा ब्लंडर तुम पेपर में जाके करोंगे, फॉर्मूले अपनी अपनी लिमिट बढ़ाते चलेंगे, पहले एक सिंगल वाला समेशन एक्स अपॉन एन थ पढ़ाते चलो, तो तुम्हारे से यह गलती होंगी पेपर में, इसको पढ़ो इस तरीके से जिस तरीके तो तुम सॉल करते हो, तो उसी समय तुम्हारे को सॉल करके देखने की जरूरत नहीं पढ़ेंगी, तुमारे दिमाग में वह चीज बैठ जाएंगी, वह प्रोसेस खब जा रहे हैं तो मेरे दिमाग में अई जाएंगी, तो इसको अग्रहा एंस पढ़ते है, f x सबसे पहले में को f को x से multiply करना पड़ता है f को x से multiply करना पड़ता और बाद में जो amount आता है उसकी में को क्या करनी पड़ती है summation तो f into x उसका summation upon summation f clear तो इस तरीके से यह सौल होंगा answer आ गया और क्या छपाई कर लो फिर आगे बढ़ते हैं कि उनको लगता हूंगा कि सर कितना elaborate कर रहे है कितना elaborate कर रहे है यह को फॉर्मुले बढ़ते जा रहे है दिल्ली दूर नहीं है जब फॉर्मुले एक खतरनाक रूप ले लेंगे ठीक है जब हम स्टैंडर्ड डिविशन और वहां तक पहुचेंगे जब तुम्हार को यह मेरी भुपड़े इसलिए आच्छा कि यहां पर मैं डारेक्ली इतनी हमाली करूँगा ऑंक पर में कापी निकाल निकालों वहां पर लिखू मैं F इंट्व एक्स फिर मैं उसकी टोटल मारू एप इंट्व एकस का समयशन फिर फोर्मूले में पूट करोक एप सब एकस का समयशन अपान एफ फिर उसका एंसर निकालो कि या बारवी की एक्जम देने जा रहे के तो या आठ भी कि कि यह पॉसिबल है नौट पॉसिबल कि यह करने बाइठे ऐसे इस चवणी प्रोलम के लिए सब पेपर में आते हैं कि आते हैं क्यों यह तो फुराएंगा कि नहीं ऐसे साय यह यहां पर यूज हो सकता है कि बिल्कुल सब्सक्राज को साफ्से इन का मैं आ STEPHANand चयांता इस जीटी प्डंकशन तरहम डारेक्ली इस सब फो चोड़ो आप साथी यह 2 बस हम यह दो पता है na Sai हमगे दो कि बालुम है दिमाग में हमारे मैं कि इंट्ख करना यह विट करना है 2 x 2 x 3 x 3 x5 ठीक्रीन प्रimon工 स्धिदे उस्लिटे में वाया मेमोरी में एड होने के लिए f into x मतलब 2 into 4 4 into 8 2 into 7 is equals to देखो बार-बार मां वापसे करकर हो 3 into 5 is equals to मतलब 15 add होने के लिए चले गया gt function में 2 into 4 is equals to मतलब जब मैंने जब आया तो एक जो नंबर है वो अल्रेडी चले गया मेरे जीटी में 4 into 8 is equals to 2 into 7 is equals to 14 चले गया 1 into 6 is equals to चले गया अब में को क्या करना है formula क्याता f into x उसका summation तो मैंने f into x तो कर दिया अब उसका summation निकालना है तो उसके लिए वो कहां पर already मेरे पास आगे आ है निकालके gt में तो just मैं gt प्रेस करूंगा and I will get 75 that is f into x का summation अच्छा formula निमाग में मेरे चल रहा है एसे mind में पूरे formula होने चाहिए f into x उसका summation यह हमने निकाल लिए divided by summation f सर समेशन f कहां है निकालेंगे एक काम करते हैं हम summation f के लिए हम memory वाला function यूज़ कर लेते हैं gt वाला function तो यूज़ हो गया अब हम summation f के लिए memory वाला function यूज़ कर लेते हैं कैसे मैं अब बोलूँगा इनको 3 प्लस इनकी टोटल लगानी है तो मैं क्या करता हूँ 3 m plus 2 m plus 4 m plus 2 m plus 1 m plus कि यह समझ में आ गया कि अब यह जो 3 plus 2 plus 4 plus 2 plus 1 है कि मैंने सब m plus में डाल के रख दिया है मतलब यह कहां पर देख सकते आप MRT में देख सकते तो आपको समझ में आ रही है मेरी बात कि यह जो उपर वाला है यह GT में सेव हो गया नीचे वाला MRC में सेव हो गया उपर वाला F into X का समेशन समेशन F नहीं रहे F into X का समेशन GT में सेव हो गया और नीचे वाला MRC में सेव हो गया समझ में आ गया तो यह काम नहीं कर सकते क्या अब हम नॉर्मली calculator पर GT रवाएंगे GT divided by MRC is equal to you will get the answer see GT divided by MRC is equal to क्यों क्योंकि GT में तुमारा F into X का समेशन सेव है और समेशन F तुमारा MRC में सेव है तुमारा एंसर आ गया कुछ भी नहीं इसके अंदर को चाहिए तो यह दो मेरे टारीक यूज कर सकते अब पहली पहली बार है इसलिए में को इतना इलेवरेट करना पड़ता है और तुम लोगों को समझने में समय लगता है बट जैसे से तुम करते चलोंगे प्रैक्टिस यह सब चीजे तुमारा ले चिल्लर बन जाएंगी अब मेंको कोई है प्रोब्लम सॉल करने के लिए बोले तो आयम तो लाइक थी इंटू वाइव तो फोर इंटू पोर इंटू एट टू इंटू सेवन वाइंटू सिक्स थ्री टू पोर टू वन जी टी यह मर्प आंगे गड़ी लगा लिए होगी ना तो बीस सेकेंड में लगे होंगे बीस बच्ची सेकेंड होगे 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 हैं अब देखो यह कोशन इजी था तो यहां पर फ्रिक्वेंस्टी की टूटल नों मुह से भी लगा सकते थे तो फिर मर्सी नहीं भी करते तो चलता था डारेक्ली सब्सक्राइब कर दो लिख लो चलेंगा लेकिन यहां पर में को यह है कि तुमको मैं ऑप्टिममम यूज़व मैंक्जीमम यूज़व केल्कुलेटर फिका रहा हूं मैंने पेन और पेंसिल को उठाया तक नहीं और कोशन सॉल कर दिया ऐसा यहां पर नहीं से बहुत सारे अब पहले दो तरीके से अच्छा करेंगे दोनों तरीके से मैं अब भी चच्छ से समझा रहा हूँ पहले ऑल्वेज आप कॉपी में लिखके देखोंगे नॉर्मल फॉर्मूला अप्लाइ करके सॉल करोंगे जैसे मैंने करा भी वैसे ही आप पहले कॉल्कुलेशन करके देखोंगे उसके बाद ही कैलकुलेटर ट्रिक को हाट लगा नॉर्मल सॉल करो जैसे आपनों की चलाना आ गया है मैं फिर भी मैं आपके लिए करके दिखाऊंगा यह प्रॉल्लम यहां पर 우리 आपिर्धीय कोश्चन में मेरे पॉछिंटी फिपटीव थिए फिवटीफवाइ मर्ैंसेंटेपट इस नतिन बड़ 10 25 मार्ट 30 सुन स우मले है तो बैसिक फ्रटीन थो यह 15 मनदफ उल्ल कितनी बार रिक्वेंसी उर यह तो दस नथिंग बट वह मताने थोड़े आगा तुमधार को यह फ्रिकोंसी तुमको पैचानना पढ़ है ना इस एक सेiza whirl वाई तक चल ले दो, 5, 15, 25, 35, 45, 55, frequency कितनी है मेरी, 10, 20, 30, 40, 50, 60, देख्यों, यह ही है क्या और कुछ है, 10, 20, 30, 40, 50, 60, question बरबर उतार लेने का, तभी answer सौल कर पाऊंगे डंचे, हमको कोई जरत नहीं सब करने की, डारेक्ली हम सौल कर सकते, फिर भी हम करके देखेंगे, बोलो formula क्या बोलता है, किस तरीके से सौल करना है, frequency multiplied by x, क्योंकि सर क्या है न, कि 5 को 5, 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 ऐसे दस बार एड करो, या आप उसको 5 इन्ट्यो 10 कर लो, बात एक चे, कर देते हैं तो 10 इंटू 5 विच इक्वल स्टू 50 20 इंटू 15 विच इंटू 30 इंटू 25 विच इंटू 750 40 इंटू 35 विच इंटू 1400 करके देख लेना 45 इंटू 50 45 इंटू 50 2250 I suppose मेरी केलकुलेशन थूरी से अच्छी है तो आप फिर भी करके देख लेना 55 इंटू 60 3300 मैं रिक्ष नहीं लेना चाहता क्या है दिक्कत ना हो एक बार आपकी यह लेक्वलेशन चेक कर देता हूं 10 इंटू 5 20 इंटू 15 30 इंटू 25 40 इंटू 35 45 इंटू 50 यह गलत हो गया ना जोखे 45 इंटू 50 इंटू 30-300 जीटी मेरा डूटल आ रहा है 7825 इंटू पर बर बरता है यह गलत कर दिया तो इसी गलतिया हो जाती है चोटी-चोटी-चोटी मिस्टिक मेरसे हो गई तुम से नहीं हो सकती है अरे बिलकुल हो सकती पेपर में तो यही तो आए यही गलतिया होती है सिली मिस्टेक्स मैं एक दिन मेरी स्टूरी बताओंगा तुम्हार को कित्ता बड़ा मैं ब्लंडर करता था एक बार सी फैनल में जिसके जिसे मेरे को अटेम्ट लग गया था कि तुम विश्वास नहीं करोंगे किसी दिन मोड रहेंगा ना सुनाओंगा स्टूरी घबरा या दम है वह घबराने के जक्कर में छे मैंने लग गए तो कैलकुलेशन और जो उतारते हो तुम वह बहुत जरूरी है बहुत इंपोर्टेंट है 8050 तो मेरा क्या आ गया f into x का मैं हमेच्छा लिखूंगा भी तो इस तरीके से बोलूँगा f into x का summation आ गया 8050 10 plus 20 plus 30 plus 40 plus 50 plus 60 210 though though so मेरा therefore x bar is equal to F into x का summation upon summation F which is equals to 8050 upon 210. Therefore x bar is equals to 8050 upon 2110 38.3333 recurring answer सब्सक्राइब कर देख सकते हैं और हम बोलेंगे कि हम पांच मिट में कर रहे हैं एक मिनिट के अंदर कर रहे हैं तो यह टाइम स्टार्ट ना आप करो मैं यहां पर करता हूं 5 x 10 is equals to 15 x 20 is equals to 25 x 30 is equals to 35 x 40 is equals to 45 x 50 is equals to 55 x 60 is equals to 10 m plus 20 m plus 30 m plus 40 m plus 50 m plus 60 m plus gt divided by mrc is equals to सब्सक्राइब कर देख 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 सब तो मेरे स्वाइद क्याए इब में जांज आए ऐगने कि यह की जो कि यह क्लीर में संपक्रिस गखे इसकर और छल रहें बाव स्पीड बढ़ा यहां रखो एक्ट बे पर के बंकया बेखे है और कोर्स इतना बड़ा नहीं है कि हमारे को बहुत टाइम लगेंगा यह तो तुम्हारा भाई यह की जो लंबा खिसता है तोड़ा सा ज्यान मुझकी किता है कि तुम्हारे दिमागा पूरा स्टेट्स क्लास में ही बैड़ जाए एक प्रोब्लम तो बनता है मैं चाहता तुम सेवन फिफ्टीन एटीन ट्वेल थर्टी फाइफ सेवन नाइन पोर टू वण सेवन नाइन पोर फाइफ शिक्स नजरे अपनी थोड़ी गडा के रखना और सॉल करना इसको नॉर्मल सॉल तुम करोंगे मैं तो स्रिफ कल्कुलेटर पर करूँगा तुम दोनों सॉल जल्दी जल्दी स्पीड पहले कोशन यहां पर सॉल करो तुम बड़ा वाला और फिर बाद में कल्कुलेटर उठाना करलो यार मीट कंटिनयस में दो मृट भी लगीगी की पूरी की पूरी बस ऑफब एक थोटी सी चीज़ लागए और कुछ नहीं है मतलब प्रोसेस के लिकुलेशन करने की सॉल करने कि सब तो मतलब देखा जाए तो कंटीनियस और यह दोनों एक साथ ही हो जाती है ठीक है इसलिए यहां पर थोड़ा टाइम स्पेन कर देता हो तक ही कल्कुलेटर ट्रिक्स फग्रेव तुम्हारे क्लियर हो जाए बागी कोई बात नहीं है गर की बात है पटाफ़ आई होप हो गया होंगा मैं कर देता हूँ 11 x 7 is equal to 15 x 9 is equal to 18 x 4 is equal to 12 x 5 is equal to 35 x 6 is equal to 7 m plus 9 m plus 4 m plus 5 m plus 6 m plus gt divided by mrc is equal to सो माई एंसर इस चेक कर लेना गलत होंगा तो करेट कर लेना 87 मतलब इसको 88 लेलू चलेंगा रांड़ दोफ पर देंगे लाज़ इडिट को और गया आगे एंसर मार को यहां पर ट्रिक लिखके देदेता हूं मैं इन कैलकुलेटर कैसे करना है बस अब नहीं कराऊंगा बात में हो गया प्रोल्म 11 इंटो 7 इस इक्वल्स तू 15 इंटो 9 इस इक्वल्स तू 18 इंटो 4 इस इक्वल्स तू 12 इंटो 5 is equals to 35 into 6 is equals to 7 M plus 9 M plus 4 M plus 5 M plus 6 G T divided by MRC is equals to done that's it कि अरे एक हो गया आगया एंसर क्लियर को स्टार्टिंग में थोड़ा धीर देले चलेंगे बाद में स्पीड पकड़ लूंगा मैं ठीक है जहां पे जरुद पढ़ेंगी स्पीड की आप हम कर लेंगे लेकिन प्लीज अब लेक्शन प्लीज के लिए आप करेंगे तो कि प्रक्टिस कर लो केलकुलेटर हाथ बैट जाए थोड़ा सा बात में फिर यह चीजों पर थे थोड़ा सांसेंटरेशन हम में जाधा कर रहा हूँ ठीक है गाइस मिलते हैं कल बाइबाइबाइबाइबाइबाइब